हेलो गाइस, मैं हूं अखिल और आप देख रहे हैं Video Master Channel. तो आज अपन देखेंगे कि जो फोटोज़ होती है उसको फोटोज़ को कैसे cartoon कन्वर्ट करना है और कैसे कैरिकेचर बनाना है वो मैं आपको बताऊंगा। और ये प्रोसेस आप सिर्फ वन क्लिक में कर सकते हैं। तो चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको आने वाले हर लेटेस्ट वीडियो प्रोजेक्ट मिलती रहे। और आपको और भी प्रोजेक्ट चाहिए होते हैं तो आप Video Master Channel सर्च कीजिए, यानी यूट्यूब पे सर्च करोगे तो आपको ये चैनल दिख जाएंगी। इसमें से आपको जो भी प्रोजेक्ट चाहिए रहते हैं वीडियो में आइए। वीडियो में आने के बाद में आपको यहाँ पे जो भी प्रोजेक्ट है वो आपको सारे दिख जाएंगे। तो इनमें से आपको जो भी पसंद आता है उस वीडियो को आप देख लीजिए। उसके डिस्क्रिप्शन में उसकी डाउनलोडिंग लिंक होती है, वहाँ से आप इस प्रोजेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल का मेरे पास टैब अवेलेबल है तो मैं टैब में आपको करके बताऊंगा। आप अपने मोबाइल में भी कर सकते हैं, आपका आईफोन हो या एंड्रॉयड हो, या आप अपने सिस्टम में भी कर सकते हैं। तो मैं कंप्यूटर में भी बताऊंगा। प्ले स्टोर में सर्च करना है toonMe, सबसे ऊपर में ही toonMe का एक ऐप दिखेगा तो उसको अपन इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। ऐसे बहुत सारे वेबसाइट और ऐसे बहुत सारे ऐप्स है, लेकिन मुझे जो बेस्ट लगता है वही मैं आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ पे ऐप आ जाएगा, उसको आप क्लिक करोगे तो ये ओपन हो जाएगा। तो अपना ये ओपन हो गया है। इस पे जो फोटोज़ का एक्सेस होता है वो अलाउ कर देते हैं। आप देखिए, पहले तो यहाँ पे टोन इफेक्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, उसको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे टॉप आता है, ट्रेंडिंग आता है और रिसेंट भी आता है। तो यहाँ से आप बहुत सारे फ़ोटोज़, बहुत सारे रील्स वगैरह बहुत सारे बना सकते हैं, लेकिन मैं जिसके बारे में बताना चाहता हूँ बस उसी के बारे में अपन बात करेंगे कि अपन अपने फ़ोटोज़ को कैसे cartoon में बना सकते हैं और जो कैरिकेचर होते हैं टाइटल्स में अपन यूज कर सकते हैं, कोई प्रोजेक्ट में यूज कर सकते हैं, जो invitation बनाते हैं उसमें यूज कर सकते हैं फ़ोटो, उसके बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले अपन टॉप पे जाते हैं। टॉप पे आप देख पाएंगे तो यहाँ पे बहुत सारे टेम्पलेट आपको दिख जाएंगे। तो मेरे को सबसे बेस्ट टेम्पलेट लगता है ये छोटे जो बच्चे का। तो यहाँ पे सुशांत सिंह राजपूत की भी जो फोटो है इस पे भी आप बना सकते हैं अच्छी तरीके से, और मेरे को सबसे अच्छा ये लगता है तो मैं इस पे बनाता हूँ, ठीक है। इसको क्लिक करने के बाद सिंपल अलाउ कर देना है। अपने गैलरी में जाना है, यहाँ पे गैलरी का ये अपने को दिख जाता है। तो मैं मेरी ये फोटोस है, मैं इसको क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। इस फोटो को मैं cartoon में बनाना चाहता हूँ तो सिंपल मैं इस पर नेक्स्ट कर दूंगा, क्योंकि ये फ्री ऐप है तो आपको ऐड देखने के लिए मिलेंगे, ऐड देख लेना है, थोड़ा स्किप कर लेते हैं। ये बन के अपना रेडी हो गया। आप देख सकते हैं अपना कितने सुंदर तरीके से ये बन के रेडी हो गया। सिर्फ आपको क्या करना है, toonMe जो ऐप होती है उसको इंस्टॉल करना है और आपका जो फोटोस है उसमें अपलोड करना है। तो आपको ऑटोमेटिकली ये एक फ़ोटोज़ बना के मिल जाती है। बहुत ही सुंदर तरीके से बनाता है, क्वालिटी बहुत अच्छा है। बाकी बहुत ऐप है, बहुत वेबसाइट है, लेकिन मेरे को ये बेस्ट लगता है और बहुत आसानी से आप इस पर बना सकते हैं, ठीक है। ये होने के बाद अपन शेयर के ऊपर जाते हैं। शेयर के ऊपर जाने के बाद यहाँ पे नीचे में डाउनलोडिंग का ऑप्शन आता है, या तो आप व्हाट्सअप पे भी भेज सकते हैं। तो मैं डाउनलोड के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये मेरा गैलरी में डाउनलोड हो गया है, ठीक है। अपन देखते हैं गैलरी, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अपने गैलरी में ये फ़ोटोज़ आ चुकी है, अपन गैलरी चेक करते हैं तो। तो बस इसको आपको क्या करना है, या तो आप अपने मेल कर दीजिए अपने आपको, या तो फिर आप अपने व्हाट्सएप पे भेज दीजिए, या तो फिर इसको कॉपी करके आप अपने सिस्टम में इसको डालिए और वहाँ पे यूज कीजिए, वो भी अपन देखेंगे, ठीक है। तो उसके बाद में ये होने के बाद आप अपने सिस्टम में कैसे कर सकते हो वो भी मैं बताता हूँ। अभी आपका मोबाइल का हो गया है, सिस्टम में करने के लिए आप एक बार आपको थोड़ा सा दिक्कत आएगी, उसके बाद में आप इजीली कभी भी करना चाहते हो तो इजीली कर सकते हैं। गूगल क्रोम ओपन करते हैं, मैंने इसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप क्लिक करके भी इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस पे मैंने क्लिक किया और सबसे ऊपर में आपको एक वेबसाइट दिखेंगी, उसके ऊपर क्लिक करना है। तो आपको ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा, यहाँ से सिंपल आपको डाउनलोडिंग ऑप्शन पे ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद ये डाउनलोड हो जाएगा, स्टार्ट डाउनलोड करते डाउनलोड हो गया, ओपन प्रोजेक्ट करते ये यहाँ पे डाउनलोड हो गया। मैंने बहुत सारे डाउनलोड किए, तो आप यहाँ पे डबल क्लिक करते हैं तो ये ऐसा सॉफ्टवेयर है, ऐसी ये प्लेयर है कि इसमें आप अपना मोबाइल यूज कर सकते हैं और उस पर आप जो भी ऐप चलाना चाहते हैं, व्हाट्सअप चलाना चाहते हैं या कुछ भी जो भी मोबाइल में चलता है वो सब कुछ यहाँ पे आपके कंप्यूटर में चल जाएगा इस प्लेयर के थ्रू। तो अपन देखेंगे इसको कैसे यूज करना है। तो देखिए ये अपना सॉफ्टवेयर ओपन हो गया है, बस इसको डबल क्लिक करना है, कुछ इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो उसके बाद में यहाँ पे आपको टाइप करना है toonMe और सर्च कर लेना है। जैसे ही सर्च करोगे यहाँ पे ऐप आ जाएगी, उसको ऊपर क्लिक करते हैं, इंस्टॉल कर लेते हैं। यहाँ पे कुछ आपको लॉगिन के लिए पूछेगा तो आप लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका एक मोबाइल ऑन हो गया है, आप देख सकते हैं यहाँ से होम है, इसको अपन बड़ा करते थे यहाँ से, और आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके ऊपर सिस्टम ऐप के ऊपर चलते हैं अपन। तो यहाँ पे प्ले स्टोर का ऑप्शन आता है, इसमें साइन इन कर लेना है। मैं इसको साइन इन करता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ, ठीक है। थोड़ा नीचे आते हैं, स्क्रोल डाउन करते हैं तो यहाँ पे आपको, और यहाँ से भी आप देख सकते हैं कुछ बैकअप वगैरह लेना है तो कोई ज़रूरत नहीं, एक्सेप्ट कर लेते हैं, ओके। तो यहाँ पे आपका प्ले स्टोर जो होता है वो यहाँ से लॉगिन हो गया है, यहाँ पे ओपन हो गया है। तो यहाँ पे आपको टाइप करना है toonMe, ठीक है। toonMe टाइप करने के बाद में आप इसको सर्च करोगे तो यहाँ पे आपको सबसे ऊपर में toonMe का एक ऐप दिखेगा, उसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आप इसको ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद में सेम जैसे आपके मोबाइल में दिख रहा था सेम उसी तरह से आपको यहाँ पे भी दिखेगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है टोन इफेक्ट के ऊपर और इसके बाद यहाँ से टेम्पलेट सिलेक्ट करना है। आपको टॉप पे लेना है, टॉप जो है यहाँ पे, और यहाँ से ओके यहाँ पे क्लिक करते हैं तो अलाउ कर देना है एक्सेस, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ से आप अपने गैलरी में जाना है, आ, यहाँ से देख सकते हैं पिक फ्रॉम विंडोज़। तो विंडोज़ में आपका जहाँ पे भी कुछ भी फ़ोटोज़ आपको करना है उस फ़ोटो को आपको यहाँ से ले लेना है। तो मैं कोई भी एक फ़ोटो ले लेता हूँ, इसको मैंने ओपन कर लिया।
और यहाँ से नेक्स्ट कर लेते हैं। थोड़ी देर प्रोसेस चलेगी, कुछ ऐड चलेंगे वो देख लेना है। इस ऐड को क्लोज कर देना है यहाँ से। ऐसे अलग अलग ऐड आते रहेंगे, वहाँ से आप कर सकते हैं। फिर ठीक है, फिर यहाँ से आप शेयर के ऊपर क्लिक करते हैं। ये देखिए शेयर के ऊपर तो यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आता है, उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे सेव इमेज का ऑप्शन आ चुका है। ठीक है, अभी क्या करना है आपको बैक चले जाना है। यहाँ से होम से भी बैक आते हैं अपन, तो आप देख सकते हैं इस पर क्लिक करते हैं तो अपने मीडिया मैनेजर के ऊपर जाते हैं। तो यहाँ पे गैलरी वगैरह सब दिया है, toonMe का एक फोल्डर बना है, इसमें यह फोटो अपन ने किए हैं। ठीक है, इस फोटो को आपको यहाँ पे ऊपर में जैसे ओपन करते हैं तो सेंड टू विंडोज़ के लिए ऑप्शन आता है, इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको जहाँ पे भी सेव करना है वहाँ का लोकेशन दे देना है और ओके कर देना है। मैं होम पे आ जाता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं toonMe का ऐप यहाँ पे आ चुका है, यहाँ पे ये आपकी गैलरी आ चुकी है, प्ले स्टोर आ चुका है, गूगल क्रोम आ चुका है। इसको दोबारा आप क्लिक करते हैं तो ये वो ओपन हो जाता है। ठीक है, दोबारा इसको क्लिक करना है, कोई भी फाइल को लेना है जहाँ से भी आप लेना चाहते हैं। मैं कहीं से भी एक और फाइल ले लेता हूँ, इसको मैंने ले लिया, ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद मैं यहाँ पे नेक्स्ट करता हूँ। ध्यान रखिए कि फ़ोटो फेस जो है वो प्रॉपर क्रॉप फ़ोटो होना चाहिए, फुल फोटो को मत कीजिए, फुल फोटो करोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी, नहीं आएगा। फिर यहाँ पे शेयर के ऊपर क्लिक करते हैं, डाउनलोड, तो ये डाउनलोड हो जाएगा। उसमें अपन अभी अपने फोल्डर के अंदर चलते हैं, यहाँ से यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से होम के ऊपर चलते हैं, फाइल में चलते हैं, तो यहाँ पे ये फ़ोटोज़, वन सेकंड, तो गैलरी में आते हैं और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये बन चुकी है। फिर इसको सेंड टू विंडोज़ करना है, वहाँ पे भी आपको सेव करना है, वहाँ का लोकेशन देके ओके कर देना है, वो फ़ोटोज़ वहाँ पे सेव हो जाती है। ठीक है, उसके बाद आपको इसको मिनिमाइज़ करना है। ठीक है, तो ये आप इंस्टॉल करने के बाद आपको ये toonMe का एक यहाँ पे बाहर ऐप दिखेगा, उसको भी आप डबल क्लिक करोगे कभी बाहर बाद में तो ये डायरेक्ट ओपन हो जाएगा। ठीक है, आप देख सकते हैं ये ओपन हो जाता है। ठीक है, तो इस तरह से आप cartoon कन्वर्ट कर सकते हैं, अपना मोबाइल इस पे चला सकते हैं। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ और फिर ये जो फोटोज़ कन्वर्ट हुई है उसको क्या करना है, आपको फोटोशॉप में ओपन करना है। ओपन होने के बाद में आपको क्या करना है, इसको सिलेक्शन कर लेना है, जितना आपको चाहिए उतना भाग इस तरह से। ठीक है, या तो आप प्रॉपर कटिंग भी कर सकते हैं। और इसको मैं वन का फेदर देके कंट्रोल जे कर लेता हूँ, या तो दूसरी इमेज बन जाती है, ये देखिए। और फिर इसको आप कहाँ पे भी यूज करना चाहते हैं वहाँ पे यूज कर सकते हैं, बहुत ईजी तरीके से आप जैसे भी यूज करना चाहते हैं वैसे कर सकते हैं। तो इसको यूज करने का बहुत सिंपल तरीका है, इस तरह से आपको इसको cartoon में बनाना है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रोजेक्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू.